कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन और एनजीओ हो गया नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, गैर सरकारी संस्थान। बहुत सारे जैसे होते हैं ना एनजीओ, आप समझ रहे हैं, एनजीओ के द्वारा, जिसमें एक, एक था रेड रिबन क्लब, क्या नाम था उसका, रेड रिबन क्लब, ऐसे फिगर बनाया गया रहता है एड्स का, लाल रंग का। आप देखिएगा कहीं प्रचार उचार में कहीं कुछ मिलेगा तो लाल रंग का फिगर बना रहता है, फीता जैसा, लाल फीता का, इस तरह से, इस तरह का बना रहता है, या ऐसे भी बनाइए, ऐसे, ये रेड रिबन क्लब लाल कलर से लिखा बना रहेगा। तो रेड रिबन क्लब जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लड़के लड़कियां उसमें बहुत ज़्यादा भाग लिए थे, वो लोग क्या करते थे कि चौक चौराहा पर जहाँ भीड़ ज़्यादा इकट्ठा होता है वहाँ लोग नुक्कड़ नाटक, नुक्कड़ नाटक करते थे, छोटा छोटा लघु नाटक, और लोगों को बताते थे कि ये रोग कैसे फैलता है, कैसे बचा जा सकता है, क्या इसका दुष्परिणाम होगा, वो लोग बताते थे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी इस पर बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, उसके द्वारा भी इसको रोकने के लिए क्या किया गया कि सरकार के जितने पीएचसी थे या हॉस्पिटल्स थे, प्राथमिक हेल्थ सेंटर, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र या हॉस्पिटल, सब जगह डिस्पोजेबल सिरिंज का इस्तेमाल, डिस्पोजेबल सिरिंज उपलब्ध कराया गया। कि सिरिंज, पहले वाला सिरिंज आप लोग देखे थे, कांच का सिरिंज आता था, एक ही आदमी को सुई दिया गया, फिर उसको हम लोग बचपन में याद है कि कभी इंजेक्शन लेना पड़ता था, आ, तो देखा जाता था कि जो आते थे गांव के जो कंपाउंडर, वो पहले गर्म पानी करवाते थे, उसमें सारा अपना खोल के धोते थे, और एक ही सिरिंज या एक ही नीडल से सबको दिया जा रहा है, वही धो धो करके। अब क्या है कि अब आ गया है आपका डिस्पोजेबल सिरिंज, यूज कीजिए फेंक दीजिए, यूज कीजिए फेंक दीजिए। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया, जितने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र थे और ये वहाँ डिस्पोजेबल सिरिंज का इस्तेमाल कराया गया। जो भी ब्लड बैंक थे देश में, जिस हर देश में जहाँ जहाँ भी ब्लड बैंक, ब्लड बैंक समझ रहा है, ब्लड बैंक को ये आश्वस्त किया गया, ब्लड बैंक में ऐसा व्यवस्था किया गया, आप एकदम ब्लड को चेक करके रखिए कि ब्लड में किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं हो। उसके अलावा जो एनजीओ थे उनके द्वारा और भी बहुत सारा सरकारी, जैसे जहाँ शक है कि जहाँ you can say कि सेक्स वर्कर जहाँ रहते हैं उस एरिया में, या जो, जो लोग जैसे ट्रक के ड्राइवर वगैरह बस जो घर से काफ़ी हो गया दिन पहले निकले, दूर दूर तक जाते हैं, तो जहाँ वो रहते हैं लाइन होटल्स, वहाँ पर प्रचार कुछ करके दिखाना या नुक्कड़ नाटक करके दिखाना, उन लोगों को बताना, और बहुत तेज़ी से गवर्नमेंट जो है, सरकारी संस्था गैर सरकारी संस्था मिल करके बहुत तेज़ी से एक्शन लिया। हमको याद है बाबू, जब हम पटना जाते थे तो वो भोजपुरी में लिखा रहता था दीवार पर, प्रचार के रूप में दीवार पर। वो क्या था शीर्षक कि आ, मतलब कोई महिला अपने पति को कह रही है कि तुम जा रहे हो परदेश लेकिन वहाँ से मत लाना एड्स, यही स्लोगन था। महिला अपने पति को बोल रही है कि तुम, भोजपुरी में था वो, कि तुम जा रहे हो परदेश लेकिन वहाँ से मत लाना एड्स, तुम एड्स लेके आओगे तो क्या हो जाएगा, सारा खानदान, मतलब सारे घर के बच्चे और हम सारे लोग उससे संक्रमित हो जाएंगे, सारे लोग ऊपर चले जाएंगे। तो ये तो है, आप पढ़िएगा, एकदम सिंपल है, रोकथाम उपाय, ठीक है। अब कर बाबू एक खास बात कि ये जो एड्स जो बीमारी है वो रोगी के साथ रहने से, घूमने फिरने से, उसके साथ उसको छूने से, इवन खाने खा साथ साथ खाने पीने से भी नहीं फैलता है। बात समझ में आ रहा है? कैसे फैलता है? तो ये तरल माध्यम से फैलता है, ये फ्लूइड कांटेक्ट से फैलता है, तरल माध्यम। रोगी को आप टच छू रहे हैं, रोगी के साथ रह रहे हैं, रोगी के साथ बैठ के वो अगल बगल में खाना खा रहे हैं, तो उससे यह रोग आपको नहीं फैलता है। ये जब फैलेगा तो फ्लूइड के माध्यम से, तरल पदार्थ के माध्यम से। अब उसका आप रक्त ले रहे हैं या उसको रक्त दे रहे हैं, ठीक है, उसे सेक्सुअल कंटेक्ट बना रहे हैं, किसी माध्यम से आपके शरीर का फ्लूइड, तरल पदार्थ और उसका तरल पदार्थ जब आपस में मिक्स होता है तब ये फैलता है। ये बात का ध्यान रखना है। ऐसे हमको याद है, बात है उन्नीस सौ तिरानवे का, तिरानवे नहीं बाबू, नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर का बात है। हम लोग जितना अच्छा समझा देते हैं, डॉक्टर लोग भी समझाते हैं, ये बात है वो बात है। लेकिन हमको याद है कि एक बार हमको पटना में थे, हमको बुखार हुआ था, हम गए थे पटना के एक बहुत अच्छे फिजिशियन से दिखाने। तो कोई मरीज आया था बाहर से दिखाने, तो देखने के बाद उसको जांच उच गया था, डॉक्टर अपना जांच उच दिए थे। जब जांच उच करा के आया था, कंपाउंडर लेके गया, उसका जांच मरीज बाहर था, तो डॉक्टर देखे तो वो एच I V positive हो गया था। हमको याद है कि ये हल्ला हो गया एकदम तुरंत, हम भी बैठे थे दिखाने के लिए, भीड़ लग गया, कौन है भाई, क्यों कौन एच I V positive हो गया, सारे लोगों की भीड़ लग गई। और हमको याद है कि वो डॉक्टर उसके चेम्बर तक नहीं बुलाया, वहीं से दवा लिख कर कमांडर बोला जाओ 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 उसको, और यहाँ से भगाओ उसको। मतलब डॉक्टर खुद बोला कि उसको भगाओ यहाँ से, डॉक्टर गया भी नहीं, डॉक्टर दोबारा उसको नहीं देखा, और जा देखा दवा वाली करके क्योंकि कह रहा है बाबू कि ये जो जब आपका जब कोई व्यक्ति एचआईवी विषाणु से संक्रमित हो जाएगा तो कह रहा है कि वो नेचुरल डेथ से नहीं मरेगा, उसको मरना एकदम अवश्य है कि मरेगा। अब कह रहा है कि आप कोई एचआईवी संक्रमित हो गया है तो उसको अगर आप अच्छा से खाना पीना दे रहे हैं और कुछ एंटीवायरल मेडिसिन, खाना पीना अगर अच्छा से दीजिएगा, वो अच्छा माहौल उसको मिलेगा, और कुछ एंटीवायरल मेडिसिन अगर उसको दिया जाए, कुछ नया लॉन्च हुआ है एंटीवायरल मेडिसिन, तो कह रहा है कि इन सब दवाओं के हेल्प से और अच्छा खाना पीना खाने से, अच्छा माहौल से हो सकता है कि वो व्यक्ति का कुछ लाइफ स्पैन बढ़ जाए। यानी कि अगर वो पाँच साल में मरने वाला है तो हो सकता है कि वो आठ साल जिंदा रह जाए, दस साल जिंदा रह जाए, लेकिन वो जाएगा ऊपर जरूर। बात समझ में आ रहा है? तो कुछ दवाएँ हैं जो रोगी के जीवन चक्र, रोगी के लाइफ माने जीवन को कुछ बढ़ा सकते हैं, लेकिन वो बचेगा नहीं, जाएगा ऊपर। ये हो गया। अब कह रहा है कि फिर भी आ, समाज में अगर कोई व्यक्ति संक्रमित हो गया तो उसके साथ हेट नहीं करना चाहिए, घृणा का व्यवहार नहीं करना चाहिए। अब तो जाने अनजाने गलती हो गया तो अब आप उसको एक मानव जैसा ही व्यवहार कीजिए, खाना दीजिए, उसके साथ अच्छा से व्यवहार कीजिए, घुल मिल के रहिए, उसको तिरस्कृत मत कीजिए, डॉक्टर से उचित परामर्श लीजिए। और अब तो तय है तो जाएगा, लेकिन उसके साथ अच्छा से व्यवहार कीजिए और आप सचेत रह करके, आप सचेत रह करके, कॉन्शियस रह करके लोगों में जागरूकता फैलाइए। और मेन चीज़ है अवेयरनेस अमंग पीपल, कि to create awareness among people, ये रोग कैसे फैलता है, लोगों में अधिक से अधिक जागरूक किया जाए लोगों का। और सरकार, देश की सरकारें, राज्य सरकारें और देश की सरकारें, बहुत सरकारी संस्था और गैर सरकारी संस्था ने इतना मेहनत किया इस पर, इतना ना ज़्यादा इस पर प्रचार प्रसार हुआ, लोगों के बीच इतना ना ज़्यादा लोगों को जागरूक किया गया, लोगों में इतना ना भय पैदा हुआ कि यह रोग जितना तेज़ी से फैला उतना ही तेज़ी से इस पर लगाम भी लग गया। ठीक है, तो यह था चैप्टर का कहानी, आपके बायोलॉजी सर की जुबानी। और कोई खास बात नहीं है, विशेष आपको स्टडी करना तो फिर नेट पर जाइए, कुछ और कुछ सर्च करना तो कीजिए। तो ये आपका जो एक वायरल डिजीज था एड्स, समझ में आ गया। प्रश्न दो नंबर में भी आ सकता है, पाँच नंबर में भी आ सकता है। फिगर जो बताए तो फिगर ध्यान रखना है, आप पढ़िएगा कहीं से कुछ नहीं छूटेगा। प्रश्न दो नंबर में आ सकता है, एड्स पर टिप्पणी लिखें। प्रश्न दो नंबर पर आ सकता है, एड्स वायरस क्या है, ये एड्स रोग क्या है, किस वायरस से हो सकता है, दो नंबर में भी आए तो भी लिख सकते हैं। प्रश्न दो नंबर आप भी सकता है कि एड्स एच आई विषाणु हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को कैसे कमजोर करते हैं, तो आप ये भी लिख सकते हैं। प्रश्न पाँच नंबर में आ जाए कि एड्स रोग क्या है, कैसे प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर करता है, इसका रोकथाम का उपाय क्या है, तो भी आप बना सकते हैं। बात समझ में आया? कहीं से कोई दिक्कत? फिर हम लोग कल मिलते हैं बाबू, ठीक है। इस चैप्टर को बढ़िया से पढ़ जाइए, उस टॉपिक को। कहीं से कोई दिक्कत है तो आप लिख करके रखिए, कल फिर हम लोग मिलेंगे, फेस टू फेस होंगे, बताइएगा। लेकिन रिक्वेस्ट यही है कि पढ़ो, एक बार में वीडियो नहीं समझ में आया दो बार वीडियो देखो, टॉपिक को पढ़ो और हम जो बोल रहे हैं उसको नोट कर डालो अपने लैंग्वेज में, और आप अपने लैंग्वेज में लिख के याद कर जाइएगा ना, आप सब्जेक्ट ही छूटेगा ना सब्जेक्ट ही छूटेगा। हर साल यही समस्या आता है, हर बच्चा यही कहता है, ऐसा ना है सर, ऐसा है, नहीं समझ में आ रहा है बायोलॉजी। और इतना वो लड़का हो या लड़की, इस साल तो खैर मान लो हम अस्वस्थ थे, हम चलने में मुश्किल था, तो हम बच्चा बच्ची लोग से नहीं मिले। बहुत फेसबुक पर या बहुत अथी पर व्हाट्सएप पर बहुत चैट किया कि सर मिलेंगे तो मिठाई खिलाएंगे, आपके लिए मिठाई लाएंगे, हई करेंगे हऊ करेंगे। नाम भी बता दे रहे हैं, चनपटिया का सत्यम था, साफ नहीं पड़ता था, हर क्लास में पिटाई खाता था, तिहत्तर या चौहत्तर नंबर आया। हर बैच में वह हाल होता है, कोनो नहीं मिठाई, एक बार ठीक है इतना दूर घर भी नहीं था, कोनो नहीं मिठाई खिलाता है, हर साल ये करता है, ना खिलाता है ना खिलाती है। इसलिए आप पढ़िए मन लगा के, टेंशन छोड़िए, जैसे करे वैसे कीजिए, ठीक है बाबू, धन्यवाद।